नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका मैस कमेंडर राहुल बढ़ानी और आपका स्वगत है आपके चैनल सीए वाला में सीए वाला में बच्चों के लिए आज हम लेकर आए एक बहुत असा चेप्टर ब्लड रिलेशन जिसमें मुझे पदा है सारे बच्चे पूरे में से पू माइं पूस करना है और लेंग्वेज क्या दे रखी है उसको समझना है अगर एक बढ़ समझ गए ना एक बार लेंग्वेज को समझ गए कौस्टन बहुत एजली सौल होता है ठीक है यस तो इस परिटिक्लों चैप्टर में अगर कोशन पूशन किस सभी क्याते हैं तो यह अब एक और टाइप का question होता है बट ये मेरा जो है देखा गया है कि इस पर question बड़ा rarely बनता है तो तो मेजरली अपना जो दो question मनें गाए वह इस पे बनेंगा या फिर पूरा का पुरा कुछ statements दे रखी होंगी बहुत सारी उसका जंबल करके तीन-चार question मना देगा दिखाऊंगा 2020 में कोशन आया था जिसमें एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे रखी थी उस पर ही उसने चार कोशन पूछ लिये थे तो यह भी हो सकता है बताएंगे कैसे करना है उसको भी स्वाल तो अगर देखते हैं कि भाई पिछले एक्जाम में कितने कितने मांक्स का देखा तो 2018 19 20 में अगर आप देखोगे तो लगबग 4 नंबर का आ रहा है पहले 5 चप्टर होते हैं से का इसका सही उत्तर क्या है जैसे कि आपकी बेहन के पिता की बेटी की मां की बेहन का बेटा आपका कौन होगा समझ माया तो ऐसे questions आएंगे अब ये अंग्रेजी में आएंगे इसका क्या answer है आप मुझे comment में बताओ ये पहली है ऐसे question को solve किस तरीके से किया जाता है कुछ rules होते हैं कुछ एक हम family tree बोलेंगे वो बनाना सीखेंगे और इन सारी चीजों को सीखते सीखते बच्चे आप सारे मजे मजे में questions कर दोगे तो बतलब basically blood relation is अपना रक्त संबंद पे जो questions बनते हैं that is पहली उन पहली को solve करना सीखने वाले हैं और उस पहली को solve करने के लिए कुछ rules होंगे उनको follow करना है बट उससे पहले हम कुछ particular आपको चीजे सिखाना चाते हैं English में language किस प्रकार की use करी जाएगी chapter में उसको बताना चाते हैं हमारे blood relation कौन से होते हैं पेले यह बताओ आपके blood relation कौन से हैं खूनी रिष्टे कौन से हैं सर ममी बापा का रिष्टा है हमारा भाई बहन का रिष्टा है हमारे cousins का रिष्टा है हमारे अंकल आंटी बलब चाचा ताओ का रिष्टा भी हमारा खून का रिष्टा बोला जाता है अब यहां आपके साथ साथ आपकी पीडी भी आएगी पीडी बनाने के लिए आपका बेटा होगा बेटी होगी बट उसके साथ कौन होगा आपकी वाइफ होगी तो वो रिस्ता भी खून का वो लाता है आपकी वाइफ का भी है ना, और अब wife का जो पूरा परिवार है, वो wife का परिवार में यहां से जुड जाएगा तो यह सारा रिष्टा जो है, यहाँ पर डिकलेयर किया जाएगा, यहाँ पर discuss किया जाएगा और उस पे किस प्रकार के पहली होगी, वो हम आपको बताएंगे ठीक है तो यहाँ पर obviously teachers और student का जो relation होता है वो खून का रिस्ता नहीं है वो दिल का रिस्ता है यहाँ पर जो दोस्तों का relation होता है वो खून का रिस्ता नहीं है वो अपना दिल का रिस्ता है तो यहाँ पर जो bloodline से relation होगा, उसके बारे में बात करी जा रही है, ठीक है भाई, तो कुछ particular तरीके से कैसे represent करते हैं, उसको देखते हैं, mother मतलब मा, father मतलब papa, अगर कोई पूछे आप से mother's mother, mother की mother कौन है, या फिर father के father कौन है, father के father कौन है, आपके papa के papa कौन है, तो क्या ब अब समझो, father के father grandfather है, और father के, अगर mother के father बोले तो, मम्मी के पापा, father के father भी grandfather है, और मम्मी के पापा, नाना जी, वो English में बोले जाते हैं grandfather ही, पापा की side से होते हैं, तो हम बोलते हैं, बेटा, paternal grandfather, अगर पापा की side से होते हैं, ठीक है ना, और अगर mother की side से होते हैं, त ठीक है अब उससे आगे आता है father's mother आपके पापा की मम्मी आपकी कौन लगेगी आपकी रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं आपके पापा की मम्मी आपकी कौन लगीगी आपकी दाधी लगी अंग्रेजी में बोलते हैं grand mother पापा की साइड से है तो पैटे कर बहुत है कि मैंभा इस साथ भर लो भाई इस पूरी क Beaustina में इन्हीं का use होने वाला है अगर यहां पर गड़ बढ़ होगी मुझे पता है अभी स्टार्टिंग में आपको लोगा सर यह तो बहुत इजी है अपने बच्पन में पढ़ा हो इतना क्या सिखा रहे हो बट जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूँगा फिर वहां पर confusion आएगी अभी basics लेखते जाओ ठीक है य अंगरेजी में बोलते हैं अंकल अगें फादर की साइड से है तो पैटरनल अंकल पैटरनल वर्ट जोड देंगे पापा की साइड से मम्मी की साइड से मामा मामा को लगें अंगरेजी के अंदर में बोलेंगे उनको भी अंकल ठीक है ना मम्मी की साइड से तो वर्ड हमने म आंट होता है मतलब आपकी बुआ जी बोल रहा है यह फिर कोई कोई बोलते हो है ना यही मदर सिस्टर मम्मी की सिस्टर मौसी मौसी कौन लगेगी अंग्रेजी में आंट ही लगेगी वट मम्मी की साइड से है तो मैटरनल आट यह वर्ड यूज नहीं होंगे बड़ समझाने आपके स्पाउस मतलब की आपके पती या पतनी को स्पाउस बोलते हैं है ना जैसे अगर आपकी शादी हो जाएगी तो आपका जो साथ वाला होगा आपका जीवन साथी होगा उसको स्पाउस बोलेंगे ठीक है ना जीवन साथी होगा स्पाउस बोलेंगे तो अगर आपके आप लड़के है, आप लड़के है, ठीक है, आपकी बीवी के पापा, आपके क्या लगेगी है, सर ससुर जी, और अगर आप लड़की है, तो आपके पती के पापा, आपके क्या लगेगी है, वो भी ससुर जी, तो अंग्रेजी में क्या बोलते हैं उसको, father in law, अंग्रेजी म लगेंगी जी आपकी mother-in-law क्या लगेंगी जी mother-in-law लिख लेजे इस बात को कि संस्वाइब बेटी बेटे की बीवी आपका बच्चा भाशादी होगी बच्चा हुआ बच्चा लड़का जो है उसकी बीवी आपकी क्या लगेगी daughter-in-law क्या लगेगी daughter-in-law हिंदी में क्या होता है हिंदी में क्या होता है जल्दी से कमेंड बताओ आपके बेटी की बीवी आपकी क्या लगेगी हिंदी में बताओ daughter-in-law को हिंदी में क्या बोलेंगे daughter's husband कि आपके बेटे बेटी का पती है ना क्या लगेगा सर दमाद जी उंगनामे पदारे गाका है सण और आपके आपका डेरेक्ट खुली निस्था नहीं है उसे आपकी ब्लेड़ लाइन का स्पाउज है वो तो in-law आपकी bloodline का mother in Mother जो है ना आपकी bloodline का spouse है उसकी mother और father side मारा तो in-law word वहाँ से आजाएगा ठीक है ना इन लोग के राइलेक्ट खूनी रिस्ता नहीं है, बट हाँ, किसी ना किसी पती और पत्नी है, उसी के अंदर में, उसकी मम्मी पापा है, उसी से रिलेशन है, ठीक है ना, मम्मी पापा भाही बेहन, उनसे रिलेशन है, येस, husband's और wife's brother, आपकी पती या पत्नी का भाई, कौन होगा आपका, साला साली होगा, अगर आप लड़के हैं, लड़की हैं, तो आपका जेट जेठानी हो जाते हैं, येस, ऐसी होता है ना, तो क्या कहलता है, उसको देवर देवरानी हो जाते हैं, क्या बोलते हैं, अंगरे जी में उसको brother in law, हर एक के लिए एक ही वर्ड मनलब भी-बी है, उसकी बेहन क्या कहलाएगी, साली कहलाएगी, तो क्या कहलाएगी साली या नननन्त कहलाएगी, अंगरे जी में बोलते हैं, उसको sister in law, क्या बोलते है, sister in law, इसको लिख लेजिए, brother और sister's daughter, भाई की बेटी, भाई की बेटी, मनलब जैसे, आप के, आप है आपकी भाई हैं, उसकी बेटी है उसकी बेटी कौन होगी आपकी सर हमारी भान जी लगेगी है न हमारी भतीजी लगेगी यह रिलेशन्स होँगे अंगरे जी में बोलते हैं नीस सब पता है हमें, मुझे पता है अगला, sister son कौन होता है, nephew यह वर्ड हमें पता है इसको लिख लीचिए यह पता है ना ठीक है वह अंकल सुराइंट सन और डॉटर अंकल मतलब कि आपके चाचा का बेटा आपकी चाची का बेटा अंग्रेजी में क्या बोलते हैं हिंदी में वही वही वर्ड यूज करते हैं हिंदी होती है एक लिए अं बैटा बेटा अब इसारे जो हमने पड़ने पीटा अब यह सारे मोरस सारे बहुता चाचा के और गाकुटा जो है उसकी माँ उसके पापा उसके डादा का नाना जो बेच्चा होगा वह आपका ह्या लगएगा बोगत नorf्यूच हो जाओंगे उस confusion को दूर करने के लिए ह क्या है यह क्या बोलना चाह रहे हो कहना क्या चाह रहे हो यह दिमाग बोल रहा था अगर इस दिमाग इस पूरी पहेली को आप फट फट आँसे देना चाहते हो तो आपको बनाना पड़े गा एक फैमिली ट्री इस पूरे चैप्टर मेश ब्स ये- urged आर्ट है और आपको आज इस आर्ट का मास्टर बना देंगे फैमिली ट्री कैसे बनाते हैं आओ सीखते हैं फैमिली ट्री के बारे में चलिए फैमिली ट्री बनाने के लिए कुछ चीजों का धियान रखना है पहरी चीज़ करत जब भी मेल होगा ना उसको वहां पर जैसे ना टाहर का है तो a की उपराव 152 है बीए वो लड़की है तो बीचे उपर में माइनेस जैसे आपको जैंडर बजा चला ना जैंडर में एटीमेल हैं फीमेल है यहुद म करना अगर है जैसे आप यहां आ है आपके पापा यहां है तो अगा श्योण के जोड़ना है तो हमने क् और आपका brother है, तो उसको हम ऐसे horizontal डंडे से जोड़ेंगे, horizontal डंडे से याद रखेंगे, ठीक है, बट सर हमारी generation की तो हमारी wife भी है, हम यहाँ हैं और हमारी wife है, तो उसको हम क्या करें सर, किरा उसको अपन ऐसे double डंडे से जोड़ेंगे, double डंडे से, अब आप मानने लड़क आ चुका है, I don't know, बताना आया है नहीं आया, बट हाँ, कुछ द्रेशनों में तो है allowed, so कर सकते हो कोई बात निए बट हम एक इस पूरे chapter के अंदर में हम मानेंगे कि जो शादी हो रही है, एक लड़का और एक लड़की की ही हो रही है, ठीक है भाई, एक लड़का और एक इमेल के लिए माइनस, एक जनरेशन के आपाएगा तो हम इस जोड़ेंगे, और ऐसे आएगा तो हम एक सिंगल लाइन से, पर हज्मेंड वाइप का आएगा तो हम उसको डबल जोड़ेंगे, ठीक है बाई, क्लियर है, अगर क्लियर है, तो आगे है, ग्राइंड मदर, ग्र मतलि सपेशिव उसकती है, छलर ग्रेशन के लोग है, तो जब भी एक जनरसेटों को मानेगे, यह एक लाइन में ठीक है, ऊसकी अगली जनरस्ट कोन होईगी, उसके नीचे वाली पीडी कौन होईगी मदध के पीडी और आपकी लिए आप खुद है और आपकी बहन होगी आपका भाई हो गया शिस्टर इन लोग गया और साथ हमें cousins हो गए, cousin भी इसी generation के अंदर आएंगे, है ना, yes, यह क्यों है भी family tree बनाना सिखाऊंगा, उसमें समझ में आएगा कि अच्छा, यह एक line में दिखने चाहिए थे, यह उपर वारी line में दिखने चाहिए थे, यह नीचे वारी line में दिखने चाहिए थे, आपकी नीचे generation कौन स कैसे बनाते हैं, को जहां से देखना, सबसे पहले जब भी family tree बनाएंगे ना, मतलब आपका, आपका family का tree, है ना, जिसने Harry Potter देखी होगी, उसमें black family थी, serious black, याद आ रहा है, serious black, उसकी family थी, Harry Potter देखिए मूवी में, क्या था, serious black था, serious black की पूरी family सी तना, पत्तव पत्तव में मना रखे दी, उसको हम आब ढ़ंग से बनाएंगे, हमारे पास में इतना time नियुका, हम जागर चित्र चिपकाएं और वहाँ पे उसका नाम लिख़जे, है ना, और जो हमारे family में दाग लगेगा, उसको हम वहाँ पे काला कर दे, हमारे पास इतना time नहीं है, है ना, हम मिलिट्री जो बढहेंगे जो उसमे एक मेन फरसन होगा या कोई नाम दे रखा asana या आपके बारी मिलिए जो भी रखाया आकबर जो भी नाम दे रखाया अपने तो यहां एक नाम दे रखाया और को आख तो अगर बोलते हैं यह परसन है इसके फादर इससे उपर जन्देशन में आएंगे अब यह लड़का है लड़की नहीं पता बट इसके फादर है तो पकी बात है वह लड़के होंगे तो उपर में प्लस साइन लगा दिया ठीक है अब इनकी वाइफ होगी तो आपकी कोन है म नो लेकेंगे आपकी कोन है यह मदर यह ने लिख दिना आप नो आपकी क्या रिलेशन रिलेशन आप से पता चलना चाहिए तो आपकी मदर है फादर और मदर का रिलेशन है husband wife का जैसे यह husband wife आईगा तो हम उसको double ndash से जोड़ेंगे यह पताया था ठीक है आपकी बहन है तो आपकी sister हो गई यहाँ पर, तो ऐसे minus से, आपका brother है, अच्छा मैं इधर में निलिखूँगा, इधर में लिखना चाहता हूँ, अब आपका brother आपकी sister का भी brother होगा, आपका brother आपकी sister का भी brother होगा ना, तो मैं उसको यहाँ से भी जोड़ूँगा तब भी चलेगा, ऐसा मैं यहाँ पर ऐसे जोड़ूँगा, नहीं, line straight होनी चाहिए, ठीक है, तो family tree में एक याद रखना, अगर मुझे एक लड़का, आपका नाम है चुन्नू, आपकी बेहन है मुन्नी, उसका भाई है और एक और भाई है मुन्नू, तो चुन्नी, मुन्नू और मुन्ना, जो भी दोनों सारे के सारे भाई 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 नहीं है ना, तो एक line में आ रहे हैं तो यह represent क्या कर रहा है, यह क्या represent कर रहा है कि यह आपका भी भाई है और आपकी बेहन का भाई है, चलेगा, है ना, यस, आपकी spouse है, इसलिए जगा इदर छोड़ी आपकी spouse, तो आपकी wife हो गई, बालो अगर आप लड़के हैं, ठीक है लिख देते हैं, चलो, अब हमने बता दिये कि आप लड़के हैं, तो आपकी wife हो गई, आपकी wife के पापा, आपके father-in-law, देखो, represent आप से किया जा रहा है, father-in-law, आपकी, इनकी बीवी, आपकी mother-in-law, represent किसे किया जा रहा है, आपके relations है, इनका brother, कौन होगा आपका, आपका brother-in-law, तो brother-in-law को BIL short में लिख दिया, ऐसे, आपकी साली, आपकी कोन होगी sister-in-law, आपकी sister-in-law कोन है, इसकी बेहन है, इसकी भी तो बेहन होगी न भाई, आपके साली की बेहन होगी वो, तो यहाँ पर ऐसे दिखा हुआ जागा, आपके पापा के पापा कौन होंगे भाई आपके सर हमारे पापा के पापा हमारे grandfather कहलाएंगे और उनकी बीवी आपकी grand mother कहलाएगी समझ रहें दीखरों कैसे लिख रहा हूँ मैं सब कुछ आपके reference में और grandfather और grande mother husband wife थो उनको जोड भी दिया है है ठीक है नवाई इनकी भी अगर मान लो पापा की बात कर ले, तो यहाँ पर भी ऐसे आ जाएगा ठीक है, यह कोशन में आता नहीं है कभी हाँ, मदर के आ सकता है, यह यह पेटरनल चल रहा है Yes, this is पेटरनल यह तो वाइफ के साइड की है यह आएगा नहीं कभी, इसको छोड़ भी सकते हो, ठीक है यह आ सकता है, यह वाला, ठीक है, मदर का, तो मदर का भी इसी के साथ में आएगा ठीक है ना, इसके लिए स्पेस बनाना पड़ेगा, मुझे मदर का भी रिपेजेंट करना है I need space ठीक है, जान करके मैंने इतना दूर क्या है, रिजन क्या है, मुझे maternal और paternal दोनों दिखाने अगर, तो ऐसे दिखाऊंगा, और यह क्या है, maternal है, maternal है, ठीक है जी, समुझमें है? आपके बच्चे आपके बच्चे आपके क्या कहलाएंगे ठीक है आपके बच्चे लेट सपोस यहां पर आ जाएगे नीचे वाज जिम्देशन आ जाएगी तो आपका सन हो गया आपकी बेटी भी है तो उसकी बहन होगी ना आपके बेटी की बहन होगी वह बेटा भी है और मैंने और आपकी वाला लेकर लिखना नाम बताएथे इसे फेमिलिटरी बढ़ता रहता है। है अगर मानलो आपकी मम्मी का भाई जो है वो अंकल क्यों जाएगा और एक बेहन भी आउंट क्यों इनके बच्चे में नीचे वाले जन्रेशन में आपके क्या क्यों जाएगे हैं कजन क्यों लड़का है तो प्लस पक्रणा जाएगा तो यह तरीगा हुथा बटन देख रहे कि उसको ऐसे convert करते रहेंगे यह करना सी गये question का answer आ जाएगा इसके बाद एक ही बादा है language को पड़ना ठीक है ना language को समझना कि यह बादा है इसको समझेंगे फिर उसके बाद में family tree बना देंगे आपका answer आजाएगा देख बिए ना बस इतना ही करना होगा है सारे questions पे ठीक है, तो कुछ टिप्स देना चाता हूं, फिर्म आपको questions पर लेकर आऊंगा, attention मतलो, questions पर आ रहे हैं, हम सबर करो, आ रहे हैं, इंतजार तो करो, आ रहे हैं भाई, पिरो बनाएंगे इस chapter में, क्या है जी सबसे पहले tips, क्या है कि जो भी question मिले, उसको बोड़े छोटे छो टुकड़ों में तोड़ दो, छोटे छोटे टुकड़ों में, मतलब कि अगर मानलो 10-15 लाइन ने दे रखी है, तो पहली लाइन को अलग पढ़ो, उसका अपने family tree बनाना है, दूसरी लाइन को बढ़ो, तीसरी लाइन को बढ़ो, उसका family tree, तो मतलब कडिया जोडते जान है, chain बनाते रहना है, ओके, फिर, जहां पर आपको gender specifically नहीं बताया जाए, उसको आप मान के चलेंगे कि हमें gender नहीं पता, plus, minus, I assume करके नहीं लिख देना है, कि भाईया, इसके जो है, A is, जैसे यहाँ पर मैं आपको एक लाइन बोलता हूँ, A is the father of B, यह लाइन दे रखी ह है, तो आपने क्या करा, A तो father है, तो वो तुम्ही यह प्लस में होगा, किसका father है, sir, B का father है, अब B का gender क्या है, क्या है, जल्दी बताओ कमेंट में, क्या है B का gender, बता सकते हो, A is the father of B को मैंने बनाया फैमिलेटरी में, B का gender क्या है, sir, नहीं बता, B के father A है, B लड़का भी हो सकता है, और लड़की भी हो सकती है, sir, सुनने में तो लड़का लग रहा है, क्यों, कहां लिखा है, बुले है, and B is the son of A, नहीं बोला ना, जब तक ये line ना बोले जा कि B is the daughter of A, या A, B is the daughter, नहीं sir, B तो लड़के जैसा लग रहा है, किसने बोला, है ना, assume नहीं का रहने है, थोड़ा बहुत गंदिगे दिखती है, इस chapter के questions में नहीं होएगी, क्योंकि बड़ी मजबूरी है, यहां गलती करी, एक line इदर की उदर करी, answer गलत हो जाता है, तो बहुत साफ सुतरा, प्यार से, अराम से बनाते चलना है, ठीक है, नाम पूरे बड़े बड़े नहीं चोटे नाम लिखो, shortcut नाम बना लो, बट ऐसे नाम बनाओ, खुद से, जिसको याद कर पाओ, कई बार तो notation होगी, जैसे इस question में, notation है, A भी दे रखा है, अरुन और बवीता नाम नहीं दे रखा अपने को, ठीक है, X, Y दे रखा है, कुछ अलग नाम नहीं दे रखे, बड कराओ, यार, बहुत सीख लिया, अब इंप्लिमेंट करने की बारी आई है, चलो करते हैं, क्या रहा, A और बी यार मेरीड कपल, A और बी मेरीड कपल है, पहली लाइन बढ़ी, यही बोला था, जैसे बढ़ते जा रहे हो, उसका family tree बनाते जाओ, A और बी यार मेरीड कपल, इसका मतलब क्या हुआ, दोनों के दोनों male है, तब ही भाई भाई होंगे ना, brothers लिखा है, यह नहीं लिखा है, X is a brother of Y, यह Y is a brother of X, नहीं, X and Y are brothers, X is the brother of A, X जो है A का भाई है, मतलब इसको इसके साथ जोड़ना है, मैंने उसको अलग क्यों लिखा था, क्योंकि मुझे इस इसको लिखा, जैसे ही मिलेगी, उसको यहाँ पर लिख दो, sign उसका लिखो, जिसका लिखा हुआ है, A का अभी भी gender नहीं बता, यह बोले, X जो है वो A का भाई है, तो X अगर A का भाई है, Y भी A का भाई होगा है, यह भी clear है, ठीक है, how is Y related to B, Y, B का क्या लगता है, Y, B का क्या लगता है, बताओ, सर, Y जो है, वो लड़का है, ठीक है, और उसके spouse का, जो है, कुछ relation है, चाए वो लड़की हो, चाए वो लड़का हो, तो क्या होगा यहाँ पर, brother in love, है ना, यह लड़का है ना भाई, brother in love, यही अंगरेजी का मजा है, अब हिंदी में होता है question, तो गलत हो जाता, क्योंकि सर, यहाँ पे हमारा साला भी हो सकता है, यहाँ पे हमारा जेट भी हो सकता है, यहाँ पे हमारा देवर भी हो सकता है, बट अंगरेजी में क्या होगा, brother in love, क्यों सर, क्योंकि हमें ना A का gender बता है, ना B का, अगर यह पूछलता है, what is the relation of B to Y, नहीं बता सकते थे, क्यों सर, क्योंकि B का gender नहीं पता, हो सकता है कि इसकी daughter-in-law है, या इसका, sorry, इसका चाहिए वो sister-in-law है, ब्रदर-in-law है, नहीं पता, B का A से wise relation नहीं पता बक्का, वो brother-in-law भी हो सकता है, उसकी भावी भी हो सकता है, और उसका, क्या ना मैं, क्या जी बताना है, इसका बताना है ना relation, इसका relation इसके साथ बताना है, तो जिसका बताना है, उसका gender पता होना जरूरी है, ठीक है, किसका gender पता होना जरूरी है, जिसका relation बताना है, उसका gender, तो why का relation बूचा है, relation किसका बताना है, why का, why is related to be, तो why का gender पता है क्या, हाँ sir, लड़का है लड़का है और वो उसके स्पागुस से रिलेटिड है तो क्या हो जाएगा ब्रदर रिलो आंसर क्या आएगा ब्रदर रिलो नाइस कोश्चन देए ठीक है अगला कि A B and C are sisters जो लिखा जा रहा है जो बोला जा रहा है लिखते जाओ A B C sisters है तो तीनों लड़किया है और तीनों एक तो B की daughter कौन है E है समझे रहो मैं चाहूं तो इसको पहले लिख सकता हूँ या फिर मैं अगर पूरी C कैसे relate कर रहा है, B से, आप देखो इस पूरे question को अगर ध्यान से पढ़ोगे, तो इस पूरी line का कोई मतलब ही नहीं था, तो ये चीज का ध्यान रखना, सबसे पहला attempt, जब भी question पढ़ते हो, जब भी question पढ़ते हो, याद रखना, question में पूछा क्या है, ये पढ़ो, time save होग है, how is C related to B, तो मैं देखोंगा, A, B, C, floor chart बना, अरे, C तो यहीं पर दिख गया, C, B की sister है, कहां जाओंगा मैं आगए, ज़रूद ही नहीं है, बोला न, A, B, C, or sister, तो अगले वाले line का कोई use ही नहीं है, family chart बना दिया, ठीक है, अच्छा है, बट फालतु को time waste क्या ये ब दिख लिया, जैसे मुझे D और E दोनों दिखेगा, और relation दिख पार अगों कर लेंगे, ठीक है, आगे, E is the son of A, E जो है, वो son है, A का, लिख दिया, D is the son of B, अच्छा, अच्छा, ये A और E का नहीं बता, किस साथ कोई relation ही है, D, B का son है, इसका, इसका कोई अभी link नहीं बत है, अलग से लिख दो, E is married to C, E की शादी हो रखिये C से, तो E अगर लड़का है, तो C को लड़की होना पड़ेगा, याद रखना ये बत, ठीक है, C is B's daughter, C कौन है, इसकी daughter है, अब आगे ना link, C इसकी daughter है, तो C B की daughter है, और D B का son है, तो logically दिख रहा है, C अगर daughter है B की और D son है B का, तो D इसका भाई होना पड़ेगा, ठीक है ना, logic दिख रहा है ना, तो ये logic अपने को connect करते रहे हैं, ये अपने को logic करते रहे हैं, अब ये जैसे ही मैंने यहाँ पर किया, इसको हटा सकता होगा है, ठीक है, yes, how is D related to C, तो अब बने हैं देखो, D और C पूरा साथ अब आए हमारा, क्या दिख रहा है, how is D related to C, D is the brother of C, D जो है, वो C का भाई है, लड़का है, और C का भाई A है, एक लाइन से जुड़ा हुआ है, ठीक है, so this is how family tree is drawn, और इसका ये काम आता है, अब, ये तो basic questions दे, जहाँ पर language बड़ी confuse नहीं कर रहे हैं, मैंने बोला थाना आपको language confused करती है, यहां तो दिखा language confused कर रहे हैं, सीधे सीधे बोला हुआ है, language confused कैसे करती है सर, ये तो बताओ, तो उसके लिए कुछ words लेकर है आप, आपको लिखा हुआ मिल गया, only son of my grandfather, क्या लिखा हुआ मिल गया भई, only son of my grandfather, मेरे दादा जी का एक लौता बेटा है, तो आप यहां है, आपके ऊपर में कोई है, आपके पापा है, पता नहीं कोन है, हैं, हो सकता है, आपके पापा है, यही है, मंभी भी हो सकती है, बट पापा ही बोला हुआ है, my grandfather अगर बोल रहा है, ठीक है, grandfather बोल रहा है, और हम मान के चल रहा है, paternal grandfather की बात कर रहा है, हम म बढ़ा रखा कि maternal grandfather है, maternal grandfather है, तो question को ना, उस तरीके से assume करना, कि अगर वो पापा की side से बाते कर रहा है, तो पापा, जैसे son बोल जिया इसने, तो बापा की side से बाते करने की कोशिश कर रहा है, जैसे बोला ना, only son of my grandfather, मैं एक grandfather का एक लोता बेटा, कौन है भाई, यहाँ वाला inside, that is your father, तो मतलब इनका कोई भाई नहीं है, इसका line का मतलब क्या है, यह आपके कौन है, father है, और आपके father का कोई भाई नहीं है, no brother of your father, इस line का मतलब यह हो गया, ठीक है, है, है ना भाई, यहीं मतलब हो ना, only son of, मतलब इनका एक लोता लड़का है, और उनके आप बेटे हो, ठीक है, याद रखना, सर आपने maternal grandfather मान लेते हैं, तो आपका मामा हो जाता है, तो, यहीं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, लॉजिकली सही है वो भी, बट, कोशिशन के अंदर में बोलेगा, कई बार एज्यूम कर लो इक लिए, तो एज्यूम करना, कि सबसे पहला, जो भी आपका ये relation दे रखा होगा ना, वो आप से related, direct होगा, तो direct relation जिसे father या mother का होता है, अभी question हैं कि तो बताऊंगा, ठीक है, बड़े confusion इस छोटी-छोटी चीज़ों में होते हैं, मामा logically ठीक है, कि सर, अगर मालों mother होती, तो आपके दादा का, नाना का इक लोटा बेटा, तो मामा भी हो सकता था, बट यहाँ बे ये chain जोडने की बात करेगा, ठीक है, yes, only son of my grandmother, only son of my grandmother, same तरीके से, आपके पापा हो जाएंगे, आपकी ग्राइड मदर यहाँ है, इनका इक लोटा बेटा, आपका पापा है, ठीक है ना, और पापा का कोई भाई नहीं है, only daughter of my grandmother, अब ऐसी लाइने को यूज होने का मतलब क्या है, कि आप यहाँ है, आपकी grandmother यहाँ है, इनकी daughter की बात कर रहा है, इनकी daughter की बात कर रहा है, तो कौन हो गई, आपकी mother हो गई, है ना, sir mention तो नहीं का रखा, हाँ, दूसरा case है, question में generally ऐसे होगा, वो भी logically है, यह भी हो सकता है, और मामा भी हो सकता है, maternal uncle भी right answer है, answer right है, बट मैं बोल रहा हूँ, question इस तरीके से होता है, मैं question के accordingly बता रहा हूँ, answer दोनों है, father भी है, और इस case में जिसे mother भी answer आएगा, और पापा की side से होगा, तो paternal aunt भी आएगा answer, है ना, मम्मी की side से हुआ, तो यह आएगा, अगर मान लो, पापा की side से होगा, तो इनकी पापा है आपके यहाँ पर, आपकी दादी की वादखारी गई है, तो इनकी clothी बेटी कोन होगी, आपकी पापा की भाई भी हो सकता है, बट मैं बोल रहा हूँ, question यह prefer कर रहा हूँ, जनरली यह देखा गया question, इस language के accordingly बोलता है, ठीक है, याद रखना, only daughter of my grandfather, same answer, ठीक है, जैसे दादी का है, वैसे दादे का है, sister of my mother, मेरी मम्मी की बहन, है ना, इसको draw करना है अपने को, तब समझ में आगा, मैं यहाँ हूँ, आप, आपकी मदर यहाँ है, और उनकी बहन यहाँ है, तो आपकी कौन है यह, aunt हुई ना, तो ऐसे करना है, ठीक है, son daughter of my husband, अब यह लाई नहीं है, देखो, confuse करने वाले च्वे, daughter of my husband, मैं यहाँ हूँ, मालो आप लड़की है, तो आपके husband यहाँ है, इनका बेटा, आपका कौन लगेगा, इनका बेटा आपका कौन लगेगा, तो आपके पती का बेटा, आपका क्यों है, बेटा है, सोतेला भी हो सकता है, यहाँ पर उसको डील नहीं करते है, ठीक है, ऐसे questions को डील नहीं करते है, ठीक है, समझ मैं आप, इस पर question में नहीं आएगी, आगे, son daughter of my wife, सेम तरीके से आपका son daughter हो गया, अगर आप लड़के होए तो आपके पतनी का बेटा या बेटी आपका क्या लगेगा, मेरा भी बेटा बेटी लगेगा, तो language confuse कर रहा है, वो से यही देखना है, only daughter of my grandfather's only son, अब देखो, language कैसे हमेशा नहीं शुरू करना हो ना, ऐसे questions में, कभी भी, जब लेंग्मेज बड़ी गनफ्यूस कर रहा है, इस कड़ी को ढूंदो, आपको ढूंदो, मेरे grandfather, मेरे grandfather, यहाँ पर कोई है, बम्मा या पापा, और इनके grandfather, ठीक है, only son है, only son है, grandfather का only son, कौन हुआ, यह इंसान होग my grandfather's only son, my grandfather's only son, तो यहाँ तक पहुच गए, इसको हमने डंडा मा रखा था, ठीक है, अब यह जो डंडा मा रखा था, only daughter of, यह कौन है, इसको लिख दो यहाँ पर, यह है आपके father, है ना, यह लिख दिया हमने, father है हमारे, यह कौन है, father है, तो only daughter of your father, अगर आप लड़के हो गई, है ना, तो आपकी बेहन हो गई, अगर आप लड़की होए, तो आप खुद हो गए, अगर आप लड़की होए, तो खुद हो गए, क्यों सर हमारी बेहन नहीं हो सकती, क्योंकि बोल रहा है, only daughter, मतलब एक ही बेटी है, समझ को पढ़ना बढ़ा जरूरी है, यही language मे और कुछ difficult रही है, ठीक है? So, दुबारा से बताता हूँ, कहां से शुरू करेंगे? आप से, माई से शुरू करेंगे, अपने से, और पूरी लाइन को पढ़ लेंगे, जब उसका संशेफ सिंपल हो जाएगा ना, हाँ, my grandfather only son, मेरे बाप की बाद कर रहा है, तो मेरे बाप की बाद कर रहा है, only daughter of my father, इकलोती बेटी है, इकलोती बेटी है, तो मैं खुद हूँ अगर लड़की हूँ, या मेरी बहन है, अगर मैं लड़का हूँ, बस सिंपल, grandmother of my father's only son, अब ब्यान चे, my father only son, अगर लड़के हुए, लड़के हुए, तो कौन हुआ, आप हो गए, लड़की हुए, तो आपका भाई हो गया, ठीक है, तो यह क्या represent कर रहा है, अब दोनों में से एक ही case कर लेकर चलते हैं, ठीक है, दोनों में से एक, या तो आप या आपका भाई, दोनों मैंसे एक case लेकर चलोगे तो अपने आपको मादना तो यह लिखना माई ठीक है myself only ठीक है तो grandmother of you यह पूरा कहा रिप्रेशन माई father's only son my father's only son, my love लड़की हो तो आप अपने आपको आपके भाई, मालिआ लड़की होते हैं या भाई रॉन आपको भाई की बातो आपके भाई के भी grandfather कोन होते है? już यह position ऐन गराइए तो आपकी आपकी grandfather होते है देखे रो, language देखे रो कैसे है, father of my daughter's father, तो पहले कड़ी गया है, my को ढूंड़ना, my को ढूंड़ो, ठीक है, my daughter, मेरा daughter, ठीक है, आपकी लड़की है यहाँ पर, daughter's father, मेरी daughter के father, आपकी बेटी के बाप, अब खुद हो गए, तो यह again, देखे रो, language फालतू की confuse करेगा बस य अपने आपकी बात कर रहा है, लिख लो ऐसे उसके नीचे, father of myself, मेरे बापा, मेरे बापा यह हो गए, तो मतलब basically, आपके बापा की बात ही कर रहा है, language confuse के से कर रहा है, पहले आपको आपकी बेटी के बस लेगा, आपकी बेटी के फिर आपके बस लेआया, फिर आपके बस father of my son's father, जैसे यहाँ daughter लिखा है महा son, तो यहाँ पर son की daughter आजएगा, बताओ क्या answer आएगा, जल्दी से comment कर के बताओ, what will be the answer here, फटा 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 से, क्या answer आएगा, my son's sister, मैं हूँ, ठीक है, मैं हूँ, मेरा बेटा है, उसकी बेहन है, तो मेरी कोन लग लगेगी, daughter लगेगी, daughter, लिख दो भाव, जो लगेगा, और बढ़िया question, यह question है, whatever I am teaching you is a question, यह question का पार्ट है, यह करना सीख गए, question में कुछ नहीं है, वो तो बस कहानिया है, वो तो हम कहानियों को simple कर लेंगे, question में जहाँ अटकते हो, वो है, यह line है, यह line हो का मतलब स पाल हो गया, जैसे यह, देखो, daughter in love, grand mother of my father's only son, अब line हो खीसता रहे गा यह, हमें क्या फरक पड़ रहा है, हम कड़ी जानते हैं, हम अपने आप से शुरू करेंगे, my father's only son, मेरे पापा, मेरे पापा, only son, मैं खुद हो गया, मैं लड़का मानू हुआ, पहला किसे हैं, मैं खुद हो गया, तो इस पूरी line को लिख दो, myself, जो दिख रहा है, वो लिख दो, ठीक है न, मेरे पापा का एक लोता, बेटा, यहाँ प्लस साही लगा दो, बंदर मान के चल रहे हो, अपन चोड़ना है ताकि generations बना पाए, आप क्या बोल रहा है, Grandmother of myself, अब उल्टा चलेंगे, जैसी माई के आगे वाली कहानी खतम हो गई, तो reverse gear लगानेगा, तो reverse gear लगानेगा, Grandmother of myself, तो आपकी Grandmother, यहाँ पर आ गया, daughter-in-law of your Grandmother, Grandmother तो यहाँ तक पहुच गया है, daughter-in-law कौन है इनकी, इनकी बहु कौन है, इनके बेटे की, इनका बेटा मतलब आपके पापा की बीवी, तो यह कौन है, Mother है आपकी, relation अपना लिखो, यह कौन है, Mother है, यह बात कर रहा है इनकी, यह कौन है, daughter-in-law of your Grandmother, daughter-in-law of Grandmother of myself, तो मतलब मेरी दादी, तो यह पूरी बात कहाँ पर आ गय थी, यह पूरी बात आ गय थी, इस इनसान वर, यह कौन है, Grandmother, इनकी बहु कौन है, आपकी कौन है, Mother है बेटा, तो आंसर क्या अगे, Mother है, इस प्रकार से question को करोगे, आंसर आएगा, ठीक है, A is the father of B, but B is not the son of A, जहां से बढ़ना, बहुत बढ़िया लाइन है, A जो है, वो B के पापा है, but B जो है, वो A की बेटा नहीं है, B is not the son of A, B अगर son नहीं है, तो क्या होगा, logic बताओ, जल्दी से, क्या होगा, आंसर आप बताएंगे, अगर B जो है, वो son नहीं है, तो क्या होगा, क्मेंट करके हमें उत्तर जल्दी से बताओ, sir, daughter होगी, भाई, sorry, लड़की होगी, female होगी, या daughter ही बोलेंगे, yes, तो B is the daughter of A, B is daughter of A, भाई, अगर B लड़का नहीं है, तो लड़की होगी, तो लड़की क्या होगी, A की बेटी होगी, ठीक है, so, अब, question और कैसा आता है, जैसे ये question है, इस type का question आएगा, ये puzzle वाले question चल रहा है, ठीक है, कौन सा पहला type चल रहा है, that is puzzle question, question based on the puzzles, ये सारे जो question करा रहा हूँ, that is, question based on the puzzles, पहला type है होगा, F is the brother of A, C is the daughter of A, जो लड़की होगी, पहले लिखते हो, F जो है, पहले लड़की ह हो है, वो daughter है, एक ही, तो नीचे आगए generation, K is the sister of F, अब K और F, अच्छा F यहां लिखा हुआ है, K कौन है, इसकी sister है, G is the brother of C, इसका brother कौन है, G है, लिख दिया, who is the uncle of G, G का uncle कौन है, तो इसके पापा या मम्मी का भाई बहन होगा, इसके या पापा है या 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 मम्मी है G का पापा या मम्मी तो यह होगे ना भाई, इसकी बहन के पापा या इसकी बहन की मम्मी, इसकी तो मम्मी बहन होगे ना, तो इसके पापा का भाई, यह है, यह तो बहन है ना, वो uncle होगा, तो F is the uncle of G, यह शुर है, थोड़ा सा cold हो रखा है, माफी इसके लिए, yes, F is the uncle of G, साफ साफ दिख रहा है, कोशन में कुछ है ही नहीं भाई बहुत easy कोशन, बहुत simple कोशन कर लेंगे ऐसी कोशन हैं कि एक्जाम में एक बर language समझ मानी चुरूँगी कोशन में 4 दोगे B is the husband of P पहली line, जो line ने दिए जारी है उसको लिखते जाओ B जो है, वो husband है P का तो B double dot, double line किसके लिए husband wife का relation B अगर husband है तो P wife होगी जो जितना आपको information clear दिखती जारी है उसको लिखते रहना है Q is the only grandson of E Q जो है, वो grandson है E का ठीक है न, अब यहाँ पे कौन है बीच में कोई गायब है, पता नहीं कौन है E का gender गया नहीं पता Who is the wife of D अब यह जहाँ से देखना वर्ड, बहुत प्यारा वर्ड है Who वर्ड जब भी यहाँ पे who लिखाओ गाना याद रखना, तो यह इसकी बात कर रहा है और अगर यह joining word and आ गया आ तो वो इसकी बात कर रहा है लिख लो अपने SSN में अगर line खतम होने के बाद में अगली line शुरू कर रहा है Who से तो मतलब जो आखरी वाला बंदा है उसके बारे में बात कर रहा है अगर and से जोड रहा है तो पहले वाले line बात कर रहा है ठीक है ना and is the wife of D मतलब वो Q की wife हो जाती Q wife हो जाती है D की अगर who से जोड़ा है तो मतलब E जो है वो D की wife है E जो है वो D की wife है यह हो गया ठीक है? ओके? and mother-in-law of P and mother-in-law of P कौन है mother-in-law of P? अब यह सारी who is the wife of D and mother-in-law of P देखो यहाँ पे and से जोड़ा तो and जोड़ा है तो मने क्या बोला जो पहले इंसान आएगा वो who है who कौन है पेटा? यह E है है ना? है ना? तो यह लिख दो E who is the E कौन है? who है ठीक है? तो यह लिख दो who को E से E is the wife of D and E and जो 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 पहले आ रहा है word उसको पकट देंगा इससे पहले वाले इन वो जो पहले आ रहा है and E is the mother-in-law of P अब E कौन है? इस P की mother-in-law है तो मतलब यहाँ जो भी आएगा उसकी बहू जो है वो P है तो यहाँ पे कौन दिख रहा है? तो B दिख रहा है इसका पती तो हमें B दिख रहा है बेटा यहाँ पे तो clear है? तो पूरा डाइगराम हमारा यह बन गया हमारा पूरा डाइगराम यह बन गया How is B related to D? B कैसे D से related है B इसका बेटा है भाई E का बेटा B है तो D का बेटा भी D का बेटा भी B हो गया तो how is B related to D? इसका बेटा है इसका बेटा है इसका बेटा को जोड़ो यह बहुत प्यारा कोशन है ऐसे कोशन को हम क्या बोलते है धाकड लेवल का कोशन जो एक्जाम के लिए डिक्लेयर करा जाता है अब हमने तो वर्ड वाले पड़े थे अब actual नाम वाले आगया है उसको कैसे करेंगा देखो कंचन is mother-in-law of Rita कंचन को मैं क्ये लिख रहा हूँ शौर्ट ठीक है यह कौन है mother-in-law है तो मतलब लड़की है अब नाम से भी कई बार confusion होती है लड़का भी हो सकता है लड़की भी है आइसे नाम है कि लड़की का भी नाम हो सकता है बट रीटा नहीं हो सकता है ना यह प्योर लड़की का नाम है तो थोड़ा सा common sense जादा नहीं थोड़ा बहुत लगाना है mother-in-law of Rita तो रीटा मतलब कि रीटा के husband जो है वो कंचन के बेटे हैं तो तब उसकी भेहू होगी ना who is the sister-in-law चलो यहां से clear भी कर दिया who is the sister-in-law of Vinay तो इसका जो पती है उसका भाई कोई नहीं हो गया विने हो गया अब विने को मैं वी से रिप्रेजेंट का रहा हूँ अब वी विने कोई लड़का होगा अब इस वाद है दश्रत is the father of sham अब यह दोनों अलग-अलग कड़ी में आ गए दश्रत जो है वो शाम का पापा है अब समझो यहां सर ना who है ना and है तो जब तक who ना आए तो याद रखना यहां पे यह जो कड़ी बाल रहा ना यह इसी से जोट रहा है जब तक sorry and ना आए तो यह basically इसी की बात कर रहा है तो उसी को continue कर रहा है दश्रत is the father of sham and sham is the son, brother of a the only brother of a तो sham जो है वही only brother है विनेगा sham जो है वो only brother है विनेगा sham जो है वो only brother है विनेगा क्या सरनुज में आ रहा है कि sham यहां आना चाहिए भाई यहां एक लड़का आने वाला था क्योंकि यह लड़की है रीटा common sense से समझ में आ गया था बोला ना common sense वोड़ा वड़ लगाना बढ़ेगा common sense समझ में आ गया था रीटा लड़की है और यहां भी clear करी दिया वैसे इसने अगर common sense लग रहा है नहीं लगानी चाहते तो आप यहां से तो पकड़ सकते थे कि हां sister-in-law ही होने वाली है यह विने बोल दिया था brother-in-law है तो यह लड़का ही है और यह बीच में जो आएगा उसका भाई होने वाला है और बोला है इसका इकलोता भाई है इकलोता भाई है तो मतलब यहीं इनसान होगा तो वो कौन बोल रखा है शाम बोल रखा है है ना बढ़िया कोशन यह सर ऐसे कोशन एक्जाम में आते हैं यह हमारे धाकड़ देवल के कोशन है ठीक है वाई यह हमारा पहला टाइप ओफ कोशन होता है अब हम बढ़ते हैं दूसरे टाइप के कोशन की डैट विल बेस्ट अन सम कन्वर्सेशन और डाइलोग इसमें क्या होगा ऐसा लाइन लिखा हुआ आएगा स्राटिंग अंदर में जिसको हम रेफेरेंस के तौर पर यूश करेंगे रीटा सेड टूशाम मतलब लोग बाते कर रहे हैं कि फलानी फलानी बात कि उसके बेटे की नाना किदा दी कि बफचा कौन है बता तो ऐसे कोशन आएगा रीटा शेट टूशाम एक लाइन बोलेगी रीटा ठीक है आपको उस लाइन का आंसर बताना होगा कि भाई अभी इस लाइन में शाम और रीटा कैसे इस लाइन आएंगे उसको कैसे स्वाल कर रहा है यह भी हम बताएंगे ठीक है जी कोशन के हैं से मैं आपको सीधा सीधा बताता रहूंगा कि कैसे है जैसे यह आ अगया अपना डायलोग बेस पॉइंटिंटिंट फोटोग्राफ अमर से तो मतलब अमर ने किससे बात नहीं क कर रहा है हां जी तो क्या गया रहा है इस कोशन के अंदर में देखो दिहान से देखना किया रहा है कि I have no brother or sister but the man's father is my father's son यह कौन बोल रहा है यह हमारा अमर बोल रहा है तो कैसे करना इस कोशन को अप्रोच कैसे करना बड़ा important है दिहान रखना अब जो बोल रहा है कि भई I have no brother or sister but the man's father is my father's only son सबसे पहला word ढूंडेंगे कौन आप कहां पर आ रहे हो माई यहां पर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है अमर बोल रहा है अमर तो अमर कहां पर आ रहा है उसको ढूंडेंगे उसके आगे की बात ली जाएंगे जैसे बाक्षी दिखा कर रहा है वही ठीक I have no brother or sister इस line का मतलब क्या बड़ा ध्यान से सुनना I have no brother or sister आपका कोई भाई-बहन नहीं है मतलब सगा भाई-बहन नहीं है तो आप अपने माबाब के इकलोते हो तो मतलब अमर अपने माबाब का इकलोता है लाइन का मतलब क्या है यू आर ओनली चाइल्ड टू यौर पेरेंट इस लाइन का मतलब यह आ रहा है ठीक है भाई ठीक है भाई तो पहली लाइन क्लियर होगी यहां से तो अमर ही है जो इस लाइन में बूल रहा है माइपढ़र सन इस फोटो जिसों की देख रहा हूं इसका आप अमर है एस में कभा अमर है तो में को रहा है मैन कोन है अमर का बेटा हो गया अमर लड़का है क्योंकि पापा बोल दिया और मैन जो है वो ये है Whose photograph was it? ये photograph किस की थी? साफ साफ दिख रहा है अमन के बेटे की थी अमन के बेटे की थी है ना मैन की थी ना और मैन कोन है अमन का बेटा अमर का बेटा Yes, next question, looking at the portrait of a man, Ashok said, his mother is the wife of my father's son, his mother is the wife of my father's son, brother and sister I have none, again, ये line जैसे भी बेटी मतलब, अकेला माबाब का बेटा है, only child, इसको लिख देने का ताकि क्लियर रहे, जो भी information मिलती जारी है उसको फटा-फट लिख लो ताकि क्लियर रहे, मैंड में कि क्या बोलना ही कोशिश कर र देगी, शुरू करने से पहले, शुरू करने से पहले कोशन, पहले कोशन में क्या बूचा है, वो बढ़ना है, at whose portrait was Ashok looking, पोट्रेट यहां है, यहां पर किसको देख रहा है, इसके बारे में बात हो रही है, अशोक देख रहा है, लाइन भी अशोक ने बोली, ये clear है, ठीक खुद हो गया, सेम कोशन है, अब बट लाइन स्टार्टिंग वाले चीह हो गई, his mother is the wife of my father's son, my father's son कोन हो गया, मेरे बाप का बेटा, तो ये अशोक हो गया, तो his mother is the wife of Ashok, अब क्या करेंगे, जैसे यहां पर पता चल गया, उल्टा जाना शुरू करो, ठीक है, जैसे पता चल गया, क्या करेंगे, हमने क्या, हर कोशन में ही, उल्टा जाना शुरू करेंगे, अभी सिखाया था, वही करना है, wife of Ashok, अशोक की wife, ठीक है, mother, his mother, जो दिख रहा है, यहां पर, उसकी mother is the wife of Ashok, यह कौन है, mother है, जो दिख रहा है, जिसका portrait दिख रहा है, पोर्ट्रेट क किसका दिख रहा है, इसके बेटेगा, portrait किसका दिख रहा है, his mother, है ना, कौन है वो, अशोक की wife, इसका बेटा, अशोक का सन हो गया, है ना, इसको गलती से हमने इस से जोड दिया, double and dash जोडना था, ठीक है, wife of Ashok, कौन है, wife of Ashok कौन है, mother है इसकी, ठीक है, यह, अब इसको पूरी पढ़ना होना तो याद रखना, इस जो वर्ड है यह जोडने के लिए होता है, इसके इधर की कहानी, एक इंसान पर चल रही है, इसकी इधर की कहानी, एक इंसान पर चल रही है, यह भी याद रख लेना, ठीक है, क्या बोला मैंने, the wife of Ashok, is mother of the man in the portrait, यह पूरी कहा इस जो होगा ना, यह जोडने के लिए है, दो अलग अलग चीजों को जोडने का काम करता है, इस, कहानी शुरू करेंगे, इंसान से, हमेशा जो बीच में इस दिख रहा होगा, वो उस दिख रहा होगा, वो हमारा जोडने वाला है, वहाँ पर आके आप फुल स्टॉप ले आओगे, मतलब ऐसा है, देखो, हम माई से शुरू करेंगे, उसके आगे की solution निकालेंगे, देखो, लिख लो इसको, ठीक है, short notes में लिख लो, SSN में, उसके आगे का solution निकालेंगे, उसका जो भी एक answer आएगा, जैसे हमारा यहाँ पर अशोक आया, उसको लिख देंगे, फ His mother, portrait वला इंसान की mother, यह दोनों इंसान सेम होंगे, ठीक है, यहाँ से और यहाँ से इंसान जो आएगा, यहाँ से answer और यहाँ से answer जो आएगा, ठीक है, अभी question और कराऊंगा, और अच्छे समझ में आएगा, यह बहात important बात पता रहा हूं, ठीक है, Lalita said to Tina, you are the daughter-in-law of the grand mother of my father's only son, how is Lalita related to Tina, Lalita और Tina का relation बताना है, ठीक है न, कैसे कर रहा है भाई, देखा अब डाइलोग है, Lalita और Tina ने डाइलोग exchange किया, you are the daughter-in-law of the grandmother of my father's only son, माई पे गोला मारना है, you are the daughter-in-law of the grandmother, इस वर्ड कहीं न दिख रहा है, तो मतलब हूँ उल्टा चल लेंगे, ठीक है, yes, माई से शुरू करेंगे, my father's, my father's only son, ठीक है, अब ये line किसने बोली है, ललीता ने बोली है, ललीता किसका नाम है, लड़का है, लड़की है, ललीता लड़की लग रहा है भाई नाम, है न, तो ललीता का, पापा का, एक लोता बेटा, ललीता तो लड़की है, ललीता का का एक लोता भाई है रहे ना ओनली ब्रदर है लली ता my father's only son मतलब ललीता का भाई ठीक है ललीता's father's only son ठीक है अब यह कुम बता रहा है ललीता का भाई ललीता's brother लीगे दूज सका grand mother of Lalita's brother लजीटा की brother की grand mother मतलब इसके mother हो गई पर लुधल इसकी डॉ egentलो कौन है यू है वदलब टीना तो टीना कौन है वही इसकी ङृ deze फोकरते नहां ऐनाना है हमें तीना जैंगे हम ये अपनी तीना है यहां पर बहू शुक्या दिख रहे हमें टीना कौन है ललीटा की मज़र न इसकी पापा की पीबी है तो कौन है टीना को ने मज़र है और प्र行आ अब देखो यहां ऑप्शन ही नहीं निया आंसर गलत मत करके आना पहला रिलेशन कै पूछा गया ललीता का रिलेशन टीना से क्या है यह पूछा गया ललीता इस डॉटर आफ टीना कई अप्शन है कि नन ओप दीज आएगा इन ओफ दीज आएगा ध्यान से बढ़ने गाया ठीक है भाई और सही है क्लियर है बहुत प्यारा कोशन है अच्छे लेवल का कोशन है इसकी को बोलते हैं धाकर लेवल का कोशन है ठीक है समझना है बहुत अच्छा कोशन है आगे अब फालतू की बाते हो रही है ठीक है बस यह बता चल गया एक रिलेटिव है वो किसका है बोई जो मूवी देखने गया है तो दो बस रिक कंटेंट आ रहे है यह इसका कोई डाग्राम से रिलेशन नहीं है दा मैं वोग्यों दा हजबन ऑफ इस्टर ऑफ इसमदर रहे है इस कौन है जो बाते कर रहा है इस कौन है बोई यह ढूड़ना बड़ा इंपॉर्टन था ठीक है यह हिज कौन है boy line को ध्यान से बढ़ो यह sentence boy ने नहीं बोला but बात किसके बारे में हो रही है boy के बारे में boy की mother boy की mother यहाँ पर आ गई boy mother sister of boy's mother sister of boy's mother boy की aunt है ना यहाँ तक आ गया sister of boy's की aunt husband of sister of boy's mother तो boy's का uncle हो गया है ना यहाँ पर husband of this person husband मतलब double nd से जोड़ेंगे और मालो यहाँ पर जो भी आएगा तो मतलब boy का uncle आ गया हाँ जी मौसा जी को भी अंकल बोलते है yes the man was man कौन है अब हमें जोड़ना है बोले ना इस वह से जोड़ना है मैं कौन है यह है यह इंसान कौन है मैं है तो मैं कौन है भाई हाँ मैं रिलेटेट टू वह में नहीं मैं वह मैं रिलेटेटेट टू वह मैं जी ऐंकल यह हमारा मौसा भी अंकल गहले गा ठीक है भाई क्लियर है यह अच्छा कोशन दा अब आखिरी टाइप का कोशन है symbolically coded जो कि जादा नहीं आता अभी मैं आपको 15 question कराऊंगा इसके बाद मैं जो कि last year में आये होए हैं उससे ही आपको समझ मा आ जागा यार ऐसे type का question तो ही नहीं ठीक है बट फिर भी हमें पढ़ना चाहिए A question से आपको समझ मा आ जागा उसमें क्या होगा यह क्यों useful भी नहीं लग रहा मुझे भी जादा यह ऐसे फालतू के symbols दे रख्योंगे ठीक है A का दे दिया I think pond का symbol है dollar का symbol है percentage का है and का है plus का है minus का है और यह कुछ ना relations बता रहे होंगे mother को बोल दिया कि and relation से represent कर दो father को बोल दिया plus relation से अभी question से दिखाता हूँ ठीक है और बोलेगा कि इसके अंदर में एक line दे देगा और बोलेगा कि बताओ दो लोगों के बीच में relation क्या है दो लोगों के बीच में relation क्या है ठीक है जैसे बोल दिया na A dollar B means A is the mother of B ठीक है A hash B means A is the father of B में जब यह लिखने का shortcut है इस line का तो हम क्या करेंगे हम जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है अपने को बताना है यह क्या represent कर रहा है P at the rate Q dollar M hash T तो यह बोलर क्या represent कर रहा है करना क्या इस question में बताता हूने को क्या पी at the rate Q तो यह लिखा हुआ दिख रहा है तो डरने का नहीं है यह ढूंडो P और Q कहा लिखा हुआ है यह सुरी at the rate sign कहा लिखा हुआ है तो यहाँ पर अपने आपको A को P put कर देंगे जो कि left में आ रहा है left में A आ रहा है तो उसको P put कर देंगे और B की जगा पर Q put कर देंगे B के जगा पर Q तो मतलब P at the rate Q का मतलब क्या है P is the husband of Q P is the husband of Q ठीक है समझना है A at the rate B के जगा पर हम क्या करने माले कर रहे A और B के जगा पर हम जो sign होगा उसके left और right में उसको डाल देंगे तो यहाँ पर add the rate के left side में P आ रहा है right side में Q आ रहा है यहाँ A आ रहा है यहाँ B आ रहा है तो A बन जाएगा हमारा P और B बन जाएगा हमारा Q तो यहाँ से क्या होगा P is the husband of Q P जो है वो husband है Q का family tree पर ऐसे आ गया ठीक है ना Q डॉलर B Q डॉलर M Q डॉलर M डॉलर साइन यह रहा तो यहाँ पर basically Q है और यहाँ पर M है तो A के जगा पर Q है और B के जगा पर M है Q is the mother of M Q जो है वो M की mother है अब M का gender नहीं पता याद रखना M का gender नहीं पता M हैश T M हैश T M हैश T M यहाँ हैश यह रहा T यह रहा तो M यहाँ पर यह हो गया और T यह हो गया M is the father of T M जो है वो T का father है सही है Family treatment गया complete क्या बोल रहा है What relationship of P with T P का relation T के साथ क्या है अब T gender में लड़का ओ लड़कियो बट P तो उसका दादा ही रहगा So P is जो पहला इंसान लिखा होना उसका gender पता होना चाहिए तभी आप बता सकते हो So P is grandfather of T ठीक है अगर यह पूछ लेता ना यहाँ पर What is relation of T with P यह पूछ लेता ना तो आप बोलते हैं कि T का तो gender यह पता तो हम बोलते हैं data inadequate Last question में देखोगे हमारा एक question आया था यहाँ पर यह इससे पहले वाला Indeterminable या data inadequate ऐसा वर्टतब होता है जब हमें एक इंसान का gender नहीं पता T का relation P का क्या है T ग्रांड सन है या ग्रांड डॉटर है नहीं पता तो P का gender पता है तो P का relation T तो fix है ग्रांड फादर ही होगा टीक रहेगा है नहीं पता ठीक है ना जरूरत में नहीं है और आप देखो यह अपने last year के question देखते हैं ऐसा question exam में आता है ठीक है तो यह बोल रहा है आपको 2019 में question आया है देखो कैसा question आ रहा है यहाँ पर क्या लंबी लंबी नहीं दे रखें बट एक बार पढ़ोगे तो आपको लगए वाह कितना असान question है दिखते है करें six members of the family namely A, B, C, D, E and F are traveling together ठीक है अब बोलो के sir आपने तो बहुत कम question के practice करा है ग्यारा ही question हुए बेटा question ही तो practice करा रहा हूं और कुछ नहीं है बट यहाँ पर last year question की practice है आपको जादा अच्छा idea मिलेगा तो मैंने पंदरा question last year के ले लिया है कि लास्ट year question की practice करा ली तो अपना आगे का सारा कुछ हो गया तो इस ही को reference लेके आप कराएंगे इसके पर तसल्ली से करा हूँ अटेंशन मतलो आपको यहीं से बता चलेगा कैसे question आते हैं सारे जितने भी tips तीवी tricks तीव मैं बता चुका हूँ question को attempt कैसे करना है किस तरीके से सोचना सारा कुछ बता चुका है भी पड़े छे मेंबर है फैमिली में A, B, C, D, E and F फटाफट कोशिद को बनना है आप ट्रेवलिंट तो मतलब निया बस छेल हो गया यह पता है B is the son of C, B जो है C का son है जितनी फटाफट डाइगराम मना पाओ बढ़िया है C is not the mother of B, C B की mother नहीं है तो कौन होगा father होगा, clear है C is not the mother of B, तो मतलब C कौन है, father है, यह clear होगया, yes sir तो मतलब C कौन है, father है B का A and C are married couple, A की शादी हो रखी है C से तो C father है तो A को mother होना पड़ेगा E is the brother of C, E जो है C का brother है, ठीक है D is the daughter of A, D जो है इसकी daughter है इसकी मतलब B की बहन है, कौन A है, sorry, D है, D है, D इसकी बहन है F is the brother of B, F कौन है, B का brother है, F B का brother है How many male members are there in the family, 4 दिख रहे हैं भाई, answer is 4 असान कोश्चिन था, इतना सा family tree बन रहा है, कितनी देर लगेगी, एक line को लिखने में 5 सेकिन लगे आपको पढ़ने में, 10 सेकिन एक line में, 4 line है दे रखी है, 4 line हो को अगर आपको answer देना है तो कितने लगे है, 40 सेकिन यार, इतना ही लगना है बस ठीक है, अगला कोश्चिन I think ये copy-paste हो गया कोश्चिन, नहीं, नहीं, सेम कोश्चिन है सेम कोश्चिन, बड़ा इजी कोश्चिन और उसी में दुबारा पूछ लिया इसने लंबा कोश्चिन भी दिया और इजी इतना दे दिया, देखो B is the son of C, सेम है, B is the son of C, is not the mother of सेम, मतलब family tree ये ही चलेगा family tree ये ही चलेगा, मैं इसको क्या copy कर पा रहा हूँ तो कोई बात नहीं, हमारा ये family tree को reference लेकर अब सीधा, अब दुबारा से question पढ़ने की चुरूति नहीं है same line ने दे रखी है, सीधा question का answer दे सकते हैं using the old family tree, इसलिए family tree बहुत important है how many children does A have, A के कितने बच्चे हैं, A के ये भी बच्चा है ये mother है, ये father है, इन दोनों के कितने बच्चे हैं, ये तीनों बच्चे हैं, कितने बच्चे हैं, एक है, तीन है तो पूरा पढ़ने की चुरूति नहीं है, पहले वाले में जो family tree बनाया है, उसी से answer आ गया देखे रहे हो कितने बच्चे हैं, फ्री के नंबर है भाईया, फ्री के, बावु भाईया सुन रहे हो, what is the relation of E to D, same question, इसी same question पर आपका answer आ रहा है, what is the relation of E to D, देखे रहे हो, E का D से क्या relation है, कहा है भाई family tree, ये भाई family tree, ये रहा है, E का D से क्या relation है, तो E कौन है, उसक देखे, D के पापा का भाई E है, तो E का D से क्या relation है, E is the uncle of D, साफ साफ दिख रहा है, E is the uncle of D, है न, E यहाँ था, यहाँ पर उसके पापा थे, यहाँ उसके भाई था, और D हमारी यहाँ थी, तो E कौन दिख रहा है, इसके uncle दिख रहे है, simple question, अगला question देखे, ओ भाई सा 2019 के मतलब यह तो बहुत easy attempt आया था, चार नंबर free fund के दिए थे, easy question, पटाबट करने वाले, दो मिनट में चार question, दो मिनट में नहीं बहुत एक मिनट में चार question का answer आ गया, who is the mother of B, B की mother कौन है, I think A थी, वापस family chart पे गया, कौन है mother है, A, कितना easy question है यार, कितना awesome है chapter, है न easy one, सही है बाई, clear है, तो अपना हो गया यह, चार question मतलब 2019 सट्रिम्ट में जैसा हमारे exam में आ जाए, तो हम बोलने हैंगे वाह, इसको लगा डाला, तो life jingle आला, बहुत easy है, अगला question देखो, विक्की introduced John as the son of the only brother of his father's wife, how is विक्की to the John, बहुत simple है, विक्की ने introduce किया John को as the son of the only brother of his father's wife, तो हम कहां से शुरू करेंगे, कहां से, me myself सो देनी रखा his, तो his कोन है विटा, जो बोल रहा है, his कोन है विक्की, तो विक्की से शुरू करेंगे, आगे जाएंगे, ठीक है न, म मेन मंदे पर जाना है, बंदा चाहे मी से हो माई से हो कही से, मेन मंदा कोन है his, इस ते शुरू करेंगे, विक्की के फादर की वाइफ, उनकी मम्मी होगी न, विक्की की, ठीक है, ब्रदर ओफ, ये इनसान, कौन है, विक्की की मदर, ये कौन है, विक्की की मदर, ये कौन ह तो मतलब यह कौन है? विक्की का इकलोता अंकल, विक्की का इकलोता मेटरनल अंकल, विक्की का इकलोता मेटरनल अंकल, जॉन कौन है? एस दा सन, विक्की इंट्रोड्यूची जॉन एस दा सन ओफ इसका, इसका सन कौन है? जॉन है, विक्की का ये जॉन से क्या रिलेशन है? इसके अंकल का बेटा है, मामा का बेटा, क्या होता है, अंग्रेजी में कजन कहलाता है, simple question, easy one, ठीक है, थोड़ा सा language को ध्यान से पढ़ना है, छोटा लिखा हुआ question कई बार मुश्किल होता है दिखने में और बड़ा लिखा हुआ असान होता है, यह इसका थोड़ा सा एक trend है, ठीक है ना, language confuse कर सकता है, हम अपना pattern में चलेंगे, जो main बंदा है, वहां से शुरू करेंगे, आगे जाएंगे, और धीरे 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 पीछे बढ़ते जाएंगे, जब तक हम दूसरे बंदे तक ना पहुंच जाएंगे, ठीक है ना, यह आगे बढ़ें, अगला question, हाँ, देखो, इस question में, कहने, pointing out to a lady, Sohail said, she is the daughter of women, who, who is the mother of the husband of my mother, who is the lady to Sohail, थोड़ा सा correction कर ले ले ना जी प्लीज, ठीक है, अब क्या बोल रहे इस question में, सोहिल ने बोला है, सोहिल ने बोला है, okay, lady के बारे में, और बोला है, lady सोहिल की क्या लगती है, lady dash लगती है, यहाँ फिल इतना blanks में, फिल करना है, ठीक है ना, यह question में यह बूचा गया, तो हम कहां से शुरू करेंगे, my से, है ना, my, my mother, सोहिल की mother, अब आगे खताम हो गया है, तो हम उल्टा चलेंगे, तो यह क्या है, सोहिल की mother, है, husband of सोहिल mother, उल्टा आना शुरू गया, husband of सोहिल mother, मतलब सोहिल के father हो गः, यहाँ तक कहां आगे हम, सोहिल के father तक, जो उनसा इंसान बनता जा रहा है न एंड वाला वो लिखते जाओ Mother of Sohil Father Sohil Father की Mother कौन है? Sohil की कौन है बेटा? Grandmother है, Sohil की Grandmother हो गई यहाँ पर Mother of Sohil Father कौन है? Who is the Grandmother हो गई है ना? तो क्या बोल रहा है ब? She is the daughter of women who is the Grandmother तो यह women कौन हो गई? Who से जब भी जोड़ा होता है तो हम किसको बोलते हैं? जो आखरी में इंसान था हो बदाया था है ना? Who से जब जुड़ा होता है तो कौन इंसान है? Women है तो women कौन है? Women is the Grandmother Women कौन है? Grandmother है Daughter of Grandmother उल्टा जा रहे है बिटा? अभी शी तक पहुंचेंगे यहाँ पर उल्टा चल रहे है Daughter of Grandmother कौन है? Daughter of Grandmother इस Grandmother की Daughter कौन है? क्या ये Daughter है? नहीं सर ये तो Daughter इंलो है सुरी भाई गलती हो गई हम से यहाँ पे इसको डंडा गलत लगा जिया था ठीक है? डबल डंडे से जोड़ना है याद रखना चोटी-चोटी मिस्टेक जल्द बाजी में नहीं करनी है ये Mother है, माइनर साइन और डबल डंडे से जोड़ना है तो इसकी भहू है ये बेटी कौन होगी? इसकी बहन होगी आपके पापा की बहन होगी तो Sohil की कौन होगी? वो आंट होगी न? ये daughter पर आ गए है तो मतलब कौन है ये? Sohil की आंट तक बहुच गए है She is the Sohil आंट Lady is कौन है? She है ये कौन है? Lady है ये हमारी न? She कौन होगी वह यहां पर जो जिसके बारे में बात कर रहा है तो Lady कौन है? Sohil की आंट तो ये आ गया relation Lady is aunt of Sohil aunt of Sohil ठीक है? तो क्या लगती है लेडी सोयल की आंट लगती है है ना बढ़िया question? Question को बड़ा ध्यान से तोड़ तोड़ के पढ़ते जाओ जल्दी answer आएगा P is the brother of Q and R ठीक है? P जो है वो Q और R का भाई है Q और R क्या है? लड़का जड़का नहीं बता S is the mother of R S इनकी mother है इसकी mother है तो इन ती की mother होगी simple सी बात है mother है तो मतलब minus का sign T is the father of P T इसका पापा है भई अब देखो R की mother है और ये तीनों भाई महन है लड़का को नहीं लड़की को नहीं नहीं बता और S mother है और T क्या बोल रखा है? इनका पापा बोल रखा तो मतलब इसका पती हो गया ना भाई T हो गया यहां पे विजो बता फॉल्विं स्टेट्मेंट cannot be defined true S is the mother of P S is the mother of P हाँ भई सिंपल बात है S mother है P तो ये तो true है हमें बोला के cannot be defined true देख रों question को बड़ा ध्यान से पढ़ना है कौनसी false है statement अच्छा question है ये easy one बट ध्यान से पढ़ने वाला तो ये तो true है तो ये हमारा answer नहीं होगा P is the son of S P लड़का है ये भी clear बोल रखा है हाँ S का लड़का है ये भी सही है ये भी नहीं हो सकती गलत statement कोंसी भी बता नहीं है T is the husband of S T husband है हाँ T लड़का है और इसका पती है ये भी सही है आखरी बची Q is the Q का gender नहीं बता Q is the son of T Q लड़का भी हो सकता है और लड़की भी हो सकती है Q का gender नहीं बोला P is the brother of Q and R बोले क्यों क्या है नहीं बता ये नहीं बता सकते ये गलत है रॉंग है ये तो यही हमारा cannot be determined में ये सारे बता दी है सही बता रहा है ये वाला हमारा answer हो गया D कि ये गलत है भाई Q का gender नहीं बता अगला question pointing towards a person of man said to women एक आदमी ने औरत को बोला men ने women को बोला है ठीक है ना men ने women को बोला है याद रखना है एक बार तो हमारा main character man है my man आएगा how is the women related to person women का relation पूचा है women person से कैसे related है ये पूचा है ठीक है ना अब statement बेराद है his mother is the a person said two women his mother क्या लिखा रूखा pointing towards a person a man said to women नहां ठीक है ओके sorry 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 ये question बड़ा दिहान से पढ़ने वाला था ये line बड़ी important थी अब person तीन लोग है एक person है एक man है और एक women है हमसे पूचा किया how women is related to person तो person का क्या relation है बोलने वाला आदबी है women से बात कर रहा है बात person के बारे में कर रहा है किसलें बाते करनेंगा ऐसे कुछ अजीब सा ठीक है यह बाते कर रहे यह अधना इस पर संक के बारे में क्या बाते olarak Dlatego किसकी मदर शाओध किसके बारे में बात हो रही है परसंगील है आप उनली टॉप यॉर फॉढराय विमें गया मैð में है ही नहीं अप इस पिचर में मैं कहा रहा है मेरे बारे में नहीं तेरे बारे में बात कर रहा हूं बात किसके बारे में वही है विमन और परसन में करेक्टर कौन है मैं नहीं है मैं दूसरे के बारे में बात कर रहा है विमन और परसन तो पहले किसके बारे में बात कर रहा ना तो main character जिससे बात कर रहा है वो बन गया man picture में था नहीं, women or person है, person से बात नहीं हो रही, बात women से ओरी है, तो हमने बोला ना जब first person गायब हो जाए, first person जो बोल रहा है, second person जिससे बोल रहा है, third person जिसके बारे में बोल रहा है, जब first person picture में ना हो, हम second से शुरू करेंगे, second goal होता है, you, his, her, ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना, sorry, you, your, ये रिप्रेजेंट करता है, his, her, रिप्रेजेंट करता है, third person, है ना भई, ठीक है, ये तो अंगरेजी भी पढ़ा हुए आपने, अब आते हैं, तो हमारा main character हमेशा ये भी आत रखना है, जनरली बाद में शुरू हो रहा हुता है, ठीक है, women father, women के father, women father, women है, लड़की है, only daughter of women's father, अब women लड़की है, इसकी एक लौती बेटी, कौन होगी, women लड़की है, और एक लौती बेटी तो खुद होगी ना, पिसली लाइन में आगया था ना, women, तो person की mother women है, यहां मतला basically person इसका बेटा है, ठीक है, how is the women related to the person, इसका diagram नामना तो तब भी हो जाता, how is the women related to person, women कैसे person से related है, women is mother of person, simple, ठीक है, but discussion में हमने सीखा क्या, हमने सीखा, ऐसा हो सकता है कि first person जो बोल रहा है, उसके बारे में कोई जिकर ही ना है, second person के बारे में जिकर हो गया, ठीक है ना, yes, clear है, pointing to a lady in the photograph, राम said her son's father is the son of my mother, ठीक है, how is राम related to lady, राम का लेड़ी से क्या सब्बद है, ठीक है, जो पहले लिखा है, वो यहां लिखेंगे, जो बाद में लिखा है, बीच में डालना है अपने हो, ठीक है ना, करें शुरू, माई कहां वड़े ही रहा, माई मदर, कौन बोल रहा है, राम बोल रहा है, राम की मदर, राम मदर, ठीक है, राम लड़का है, son-in-law of राम's mother, माई मदर कौन आ गया, राम's mother, राम की मदर का, कौन है भाई, son-in-law, राम लड़का है, इनका, कौन है भाई, दामाद, यह तो आ गया ठीक है तो ये कौन है राम का ब्रदर इलो ठीक है तो ये सन इलो किसका राम की मदर का यहां पे राम का क्या लग जाएगा ब्रदर इलो इनका दमाद राम का कौन है जीजा तो ये कौन है राम का ब्रदर इलो है बेटा ठीक है हर संस फादर इस से जोड़ना है मैंने क् जैसे इस बड़ आएगा तो हमारी यहां पर कहानी इस पर रुख गई है अब इधर वाली कहानी को simplify करो किसकी लेडी को अपर हर संस फादर कैसे लिएगे हर मतलब लेडी ठीक है लेडी का सन ठीक है मैंने क्या बोल था इसके इधर वाले को अलग simplify करना है देखते हैं क्या बोल रहे है ठीक है लेडी का सन और इसका फादर मतलब लेडी का हस्बेंड हो गया है ना भाई ठीक है यह लेडी का हस्बेंड जो है वो यह इंसान है लेडी का हस्बेंड य तो यह लेडी का हस्बेंट है तो राम की सिस्टर कौन हो गई भाई, बताओ, कौन लग रहा है, भाई, अगर यह हस्बेंट है, तो यह लेडी तो खुद हो गई ना, लेडी का हस्बेंट, अगर राम का ब्रदर है तो लेडी तो खुद हो गई ना, तो राम और लेडी का क्य कोशन में कुछ गड़बर है या फिर option में कुछ गड़बर है राम जो है वो brother आएगा ठीक है ना How is Ram related to lady पूछा है ठीक है मेभी like option में कुछ गड़बर लिख दिया है गलती से the answer will be brother या फिर question ऐसा होना चाहिए था How is lady related to Ram अगर लेड़ी का क्या relation है यह पूछा होता तो लेड़ी कैसे related है भाहिराम से लेड़ी जो है वो sister है ठीक है फिर यह हो जाता है okay read question very carefully बहुत प्यारा question था simple जो छोटे question होते हैं वो कई बहुत confusing होते हैं यह अगल introducing a boy as a son of as the son of the daughter of the father of her uncle the boys girls क्या है boy girl का क्या लगता है ठीक है boy girl का क्या लगता है talk बोला गाए boy ko कैसे introduce क्या है the son of the daughter of father of her uncle बोला किसने अंकल लेड़ी ने बोला ai यह ए और लीन वोलै और गर्ल के अंकल है अब गडू के पापा या मम्य हों गे यहाँ पर उन इनके भाई अंकल है ना पापा भी हो सकते हैं मम्मी भी हो सकते हैं अंकल बोला ना ये हो गया ठीक है फादर ओफ हर अंकल ये तो लेडी के अंकल पर फादर ओफ हर अंकल यहां पर इसके पापा कौन होंगे इसके पापा कौन होंगे इसके मम्मी या पापा के भी पापा लगेंगे आपके दादा जी अगर आपकी मम्मी के पापा या फिर मैं बोलूँ आपकी मम्मी के भाई के पापा एक ही इंसान हो है ना जो भी हो जाए है तो ग्रैंड फादर ना चाहिए ना जी हो जाए दादा जी daughter of grandfather daughter of grandfather अच्छा मैंने आपको बताई यह बात क्लियर याद करो मैंने बोला था जब भी ऐसा लिखा हुआ मिलेगा तो में इंसान जो होगा ना वो वो होगा एस मैं आपको कहीं बार जब भी ऐसी लाइने आएंगी ना तो जो फिल करने वाला होगा ना बीच में जो डारेक्ट रिलेशन होगा गर्ल से वो इंसान होगा तो ग्रैंड फादर की डॉर्टर कोन होगी यहां पर इसकी मदर निकल कर आएंगी येस क्लियर है दसन ओफ दा डॉर्टर ओफ ग्रैंड दसन ओफ दा डॉर्टर ओफ ग्रैंड ऑदर टो डॉर्टर ओफ ग्रैंड फादर कोण निकल कर आएंगी जी मदर तो इस मदर का सबदान है इस गर्ल का थो ओँगो इा वह बाय्ट ऐंड है बोएकश इंस ने तो बोई यहां गया थीके बोईकस इंस ने पा क्लियर लड़क ब्रदर ठीक है लाइनों का बड़ा तोड़ तोड़ के बढ़ना बड़ेगा इसके अंदर बें एक दम एक एक चीज को the son of mother किस mother का इस mother का बेटा कौन है भाई लड़की का भाई हो गया clear है okay pointing to a lady sahil said एक lady को point करके sahil ने क्या बोला she is the daughter of the women who is the mother of the husband of my mother who is a lady to sahil ठीक है my mother one बोल रहा है sahil बोल रहा है I think अभी कोशन किया है यह वाला आपने sahil की mother yes the husband of my mother तो मतलब यहां पर इसका sahil का father हो गया the mother of who is the यह किया है भाई आप सौल करके बताओ यह कोशन मैंने कराया हुआ है you tell the answer अभी कराया similar question देखरें मतलब बस I think नाम चेंड हो गया वहां पर कुछ नाम अलग था यहां नाम अलग है वहां सोहिल था यहां साहिल है अलग attempt में दुबारा से same type का question डाल दिया यह होता है इसका answer हमें comment में आप बताएंगे same type का question exactly line भी copy paste डाल दी है इसका answer आप बताएंगे यह हमने बताया आपको भाई अगला pointing towards A B said your mother is the younger sister of my mother बोला किसने बी ने बी कोन हो गया माई हो गया तो बी माई हो गया बी की मदर ठीक है न यह होगी light माई मदर मतलब बी की मदर यिंगर sister of B's mother तो यहां पर younger sister मतलब की बी की, Mother की Sister मतला B की आन्ट हो गई? ठीक है ना? B की आन्ट हो गई? Yes. Younger सिस्टर कोई है? B की आन्ट हो गईए, यहा深 का गई B की आन्ट है. Your mother is B's A to, किसको बोल रहा है? A को, A यहाँ है, A की McKkeep कोई Shanghai, B की आनट है, तो A कुन है? इसका बेटा है, सही है? A is related to BS, A और B क्या है भाई, कजन है, A लड़का है तो पक्का है भाई, और कैसा है भई, कजन है, क्लियर है, येस, बहुत प्यारा गर्शिर है, आगे चलते हैं, अगला, शाम's mother said to शाम, शाम की मम्मी ने शाम को बोला है, माई मदर हैसान, शाम इस रिलेटी टू राम, अच्छा, शाम एक इंसान आने वाला है, ये तो बहुत इसी है, ये कजन मदर निकल के आने वाले है, वापा, सिंपल बतारों में, ठीक है, माई मदर, कौन बोलने शाम की मदर ह शाम ने बोला, शाम ने नहीं बोला ध्यान सुनना, जो बोलता है, वो में परसन है, माई को ने शाम की मदर, ठीक है, तो हम माई की मदर से आगे शुरू कर रहेंगे, माई से आगे, माई मदर, शाम की मदर मतलब शाम की ग्रैंड मदर हो गई, माई मदर कौन हो गई, शाम क अब्बा की मदर का भाई हो जाएगा शाम यहां है शाम की मदर का भाई इंका एक बेटा रही है जो कि राम है तो शाम इस रिलेटेट व्राम शाम और राम को नहीं बाई, कॉजन है, यह गढ़बढ हो सकती थी, पता है क्यों, क्योंकि यहाँ पर सन का सन बोला था, यह तो बड़ा प्यारा सा कुशन था, एकदम लाइन को तोड़ तोड़ के पढ़ने वाला, अगला कुशन, अमित का रिलेशन गर्ल से क्या है, यह बताना है, ठीक है, अमित की मदर, क्लियर है, यहाँ तक हो गया, इनका ग्रैंड सन, तो मतलब अमित का बेटा, है ना, सर इसका कोई और भाई भेंद का भी तो बेटा सुकता है, मैंने बोला था, तब तक डाइवाइटर नहीं करेंगे, जब तक स्पेसिफिकली बोला ना जाए, तो हम इसका ग्रैंड सन मानेंगे, अमित का बेटा है, क्ल अगला वक्षिन है, अगला वक्षिन है, देखो, A is the son of C, C and Q are sister, ठीक है, जो बोला जाल है लिखते जाओ, A is the son of C, C and Q are sister, तो C is लड़की है, और इसकी बहन कौन है, Q है, Z is the mother of Q, Z इसकी मदर है, तो मतलब C की मदर है, यही लगाएंगे, ठीक है न, Q की मदर Z है, तो मतलब C की मदर भी Z है, लड़की है तो माई दसको है लगा दिया, ठीक है, and P is the son of Z, P कौन है, इसका son है, P इसका son तो मतलब इसकी मम्मी का भाई है, A की मम्मी का भाई है, which of the following statement is true, कौनसी statement true है, A and P are cousins नहीं, कजन तो same generation के होते हैं, यह तो इसका uncle है, P A का uncle है, तो यह false statement है, हमें true बता नहीं है इस बार, ठीक है, C and P are sisters, नहीं, C and P are sister नहीं, P तो brother है इसका, तो यह भी false है, P is the maternal uncle of A, yes, P uncle है, मम्मी के side से, है ना, मामा है, maternal uncle मतलब मामा, यह true है, A is the maternal uncle of P, false, A तो भाईया, इसका भाजा है, है ना, तो statement कौनसी true है, C हो गई, very good, बहुत प्यारा question था, easy one, and I think, इसके साथ, हमारी question की सीमा भी होती है, समापत, हमने बहुत सारे, अलग-अलग type के, प्यारे-प्यारे question आपको करके दिखा दिए हैं, और आपको दिख गया होगा, exam में जो भी question आया है, वो कोई बड़ा question नहीं आया, exam में एक line का कोशन आया, maximum दो line, अगर उसने question के length बढ़ाई है ना, उस पर multiple question दे दिए हैं, तो ये भी हमने आपको दिखा दिया है, तो अगर आपके exam में question आयेगा, तो छोटा सा line आयेगा, बट वो line को बड़ा तोड़ के समझना पड़ेगा, and मैं आपको बता दूँ भाई, यहां पे जो पहले वाले question देना, तो वो practice थे, बाद वाले question यहीं करा रहा था, ताकि मैं भी आपको दिखा पाऊंगी, गल्ति यहां हमसे exam में हो रही है, आपसे नहीं बन रहा है, तो मैंने दिखाया कि मैं भी आपको बना के दिखाऊंगा question यहीं पर, तो वो भी बनेगा, and सारे question बने, तो इसलिए बोल रहा हूँ, blood relation is a chapter, जिसमें 100% आप paper में फोड कर आओगे, कोई question गलत नहीं होगा, अगर आप से बता रहा हूँ, उसको बनाते जाते हो, इतना कर लोगे, exam फोड के आओगे, बाकी keep practicing, take care, bye-bye, logical reasoning हमारी 20 number की ready हो चुकी है, और लगबग 20 number से जाधा का, नहीं कितने number का, लगबग हमने 24 number का, हमने complete करा दिया है, maths वाला part, अब बढ़ेंगे stats की, और stats को बढ़ेंगे, yes, पहले 2-3 chapter stats के बढ़ाऊंगा, ताकि वहां से भी confidence आए, हमारा past का जुगाड हो जाए, then हम बढ़ेंगे आगे आने वाले chapter पे, ठीक है, तो बच्चावाडी, keep practicing, take care, bye-bye, अलविदा बच्चावाडी